So hello students, welcome to abhipedia. My name is Rishabh, your faculty of English. उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे एंड अपने एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। ठीक है, आज इस क्लास में हम लोग sportting the Errors को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कैसे क्वेश्चंस को अप्रोच किया जाता है एंड uh, कैसे हम जो क्वेश्चंस ईजिली कर सकते हैं, कैसे बच्चे वहाँ पे गलतियाँ भी करते हैं। ठीक है, तो आज ये चीज़ें हम इस क्लास के थ्रू सीखेंगे भी और uh, साथ के साथ कुछ रूल्स भी आपको मैं साथ में बताता चलूँगा एडिशनली, जो कि आप अपने नोट्स में मेंटेन कर सकते हो। ठीक है, so without any further delay let us start with our today's class. Okay, so आपके लिए थोड़ी सी एक एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है that abhipedia आपके लिए एक फुल फ्लेजेड कोर्स लेके आया है जिसमें कि पूरा आपका थोरोली एग्जाम कवर किया, किया जाएगा S S C C G L का। ठीक है, सो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट पे, हमारे पोर्टल पे Abhimanyu dot abhipedia dot Abhimanyu sorry abhipedia dot Abhimanyu dot com. ठीक है, सो आपको जो इसमें मिलेगा वो क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे, पीडीएफ्स मिलेंगे, test series will be included and current affair भी आपको इसमें इंक्लूडेड मिलेंगे। ठीक है, so it's that is why full fledged course and everything is included in this particular package, जो कि आपको एट फोर ट्रिपल नाइन में पड़ेगा। ठीक है, और जो भी बच्चा इंटरेस्टेड है हमारे WhatsApp group को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें कि आपको मौका मिलेगा बाकी बच्चों के साथ में डिस्कस करने का, और हम जितने भी abhipedia के फैकल्टी मेंबर्स हैं उनके साथ में भी आप जुड़ सकते हो। ठीक है, चले फिर क्वेश्चन नंबर वन देखिए, बोलता है the majority of writers never passes this stage. बोलता है मेजोरिटी ऑफ राइटर्स जो हैं वो नेवर पासेस this stage. आपको बताना है कि कौन से पार्ट में एरर हो सकता है, और अगर मान लो बी पार्ट में एरर है या सी पार्ट में एरर है आपको लगता है, तो क्यों और क्या एरर है एग्जैक्टली आपको ये भी साथ में बताना है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप एरर बता दोगे कि सर इस पार्ट में एरर है, और आपको रेक्टिफिकेशन देना है मुझे उस एरर का। ठीक है, आपको बताना है उस एरर का रेक्टिफिकेशन, ठीक है, उसको रेक्टिफाई करना है। एंड uh, इसी तरीके से आप सारे के सारे क्वेश्चंस को अप्रोच करोगे और लास्ट में दस क्वेश्चंस है इस पर्टिकुलर सेशन में, आप मुझे बताओगे आपने दस में से कितना स्कोर किया। ठीक है, चलें फिर क्वेश्चंस की तरफ। वीडियो को पॉज करके आप अपना आंसर मार्क कर सकते हैं एंड there after आप मेरे आंसर से उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, so the majority of writers, आपको एक चीज बताऊंगा मैं यहाँ पे, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं।
जो कुछ वर्ड्स है जिसके बाद में हमारा प्लूरल नाउन आता है, राइट। जैसे मैंने बोला वन ऑफ, जैसे मैंने बोला वन ऑफ, उसके बाद मैंने बोला आपको एनी ऑफ, उसके बाद बोला मैंने आपको नन ऑफ, राइट। फिर कुछ और भी वर्ड्स हैं, जैसे आपको बोला मैंने the number of, एक मिनट, the number, sorry इससे पहले आप एक काम करो, नंबर छोड़ो, ये लिख लो आप the majority of. ये the number of वाला मैं आपको बाद में करवाऊंगा, इसमें एक्सेप्शंस है। The number of हो गया, अ नंबर ऑफ हो गया, ठीक है, so that is why the number of हो गया, the majority हो गया। आपको उसके बाद बताना है, uh, एक मिनट, ईच ऑफ, ठीक है, either of the, either of, neither of, right. तो ये सारे वर्ड्स के बाद में आपका जो प्रोनाउन होगा वो किस फॉर्म में आएगा, वो आएगा प्लूरल फॉर्म में। याद रखिएगा इसको, आपका जो प्रोनाउन आएगा वो प्लूरल फॉर्म में ही आएगा, ठीक है। सबसे पहले अगर ऐसा आपको मिल जाता है कोई वर्ड जिसमें आप सेंटेंस आपका यहाँ से स्टार्ट होता है अगर, तो उसके बाद देखिए क्या हमारा जो प्रोनाउन है, या सॉरी नाउन भी है अगर, ठीक है, नाउन भी हो, सॉरी नाउन लिख रहा हूँ, नाउन लिखना है यहाँ पे, प्रोनाउन लिख दिया मैंने, यहाँ पे नाउन हमारा जो है वो प्लूरल आएगा, ठीक है, नाउन हमारा प्लूरल आएगा। The majority of writers never, अब यहाँ पे हमारा बिल्कुल ठीक है, बट यहाँ पे एक चीज देखिए, जब मेजोरिटी की बात करता है तो मोस्टली क्या होती है, चीजें कलेक्टिवली परफॉर्म करती है वहां पे। बट इस केस में हुआ क्या है, जब उसने pass this stage, let's suppose आप एक एग्जाम दे रहे हो, जैसे आप सीजीएल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अ लॉट ऑफ पीपल, ठीक है, a lot of candidates, a lot of aspirants, ठीक है, तो आप उस एग्जाम में परफॉर्म करेंगे तो क्या सारे पास हो जाएंगे और क्या सारे एक ही परफॉर्मेंस देंगे? सबकी अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस होगी। इसीलिए वहां पे हमारा जो ये वर्ब आएगा ना जैसे, तो प्लूरल नहीं वो सिंगुलर आएगा, सॉरी सिंगुलर नहीं प्लूरल आएगा, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो number of n number of वहां पे लोग हैं, राइट। तो that is why हमारी वर्ब यहाँ पे सिंगुलर नहीं, because ये सिंगुलर परफॉर्म कर ही नहीं रहा, यहाँ पे डिवीजन आ गया। और जहां पर भी कलेक्टिव नाउन में डिवीजन आ जाता है, वो कलेक्टिव नाउन जो है वो कलेक्टिव नहीं रहता, वो डिवीजन के बाद में इंडिविजुअली परफॉर्म करता है, राइट। जैसे मैं बोलूं इंडिया टीम is या फिर आर doing practice, ठीक है। आप मुझे बताइए यहाँ पे इज आएगा या आर आएगा, या फिर यहाँ पे प्रैक्टिस की बजाय लिख लो लंच लिख लो, ठीक है, तब भी आपका चल जाएगा। चलो क्या रेज करना है इसको, ठीक है। तो आप मुझे बताओ team India are doing lunch, किसका लंच, अपना या किसी और का, ठीक है। तो एक चीज यहां से समझिए, यहां पे आएगा देयर, अब यहां पे आएगा आर। जब मैं लंच की बात करूंगा इसको हटा दो, team India are doing their lunch, तो यहां पे हमारा वर्ब भी प्लूरल हो गया और प्रोनाउन भी प्लूरल हो गया, ठीक है, राइट। तो याद रखिए जब आपका कलेक्टिव नाउन कलेक्टिव तब तक है जब तक वो एक कलेक्शन की फॉर्म में काम कर रहा है। जैसे team India is playing well, तो this is the collection, यहाँ पे एक यूनिटी की फॉर्म में काम हो रहा है। बट यहाँ पे लंच तो ऑब्वियसली ऐसा तो है नहीं रोहित शर्मा ने लंच करा पूरे टीम का ही पेट भर गया, राइट। हर इंसान को अपना इंडिविजुअल, हर टीम मेंबर को अपना इंडिविजुअल परफॉर्मेंस, अपना इंडिविजुअल प्रैक्टिस, अपना इंडिविजुअल लंच करना पड़ेगा। उस केस में हम लोग यहाँ पे प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको कलेक्टिव नाउन क्लियर हुआ होगा, राइट। आज अभी जो हमने इस क्वेश्चन में जो भी चीज़ें देखी हैं इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं सो that आपका कोई भी क्वेश्चन यहाँ से गलत ना हो, और क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, याद रखिएगा। सो, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, because यहाँ पे पासेस नहीं आएगा, पास यहाँ पे राइट इसका वर्ब होगा, ठीक है। This is the explanation, you can check it out. Question number two देखिए, the manager's comments on the preparation of the test matches for this tour has been generally praised. एक बार कंप्लीट सेंटेंस को पढ़ा करिए स्टार्टिंग से, ऐसा नहीं कि सेंस का सेंटेंस का आपको आगे पता भी नहीं है क्या उसने वर्ब लिया है, क्या यहाँ पे यूज होगा, और आप सीधे ही स्टार्टिंग से वहां पे एरर फाइंड करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। एक बार सेंटेंस को पूरा पढ़ो, there after उसको पार्ट बाय पार्ट सोल्व करो, ठीक है ना। सो the manager's comments, मुझे आप बताएंगे यहाँ पे सब्जेक्ट क्या होगा, what is the subject in this particular, इसमें सब्जेक्ट क्या है बताइए। यहाँ पे क्या मैनेजर सब्जेक्ट होगा या कमेंट्स? तो यहाँ पे याद रखिए जब भी एपोस्ट्रोफी आ जाए, जब भी क्वेश्चन में एपोस्ट्रोफी आ जाए तो उसके बाद जो सब्जेक्ट होगा, सो उसके बाद जो भी हमारा नाउन प्रोनाउन कुछ भी होगा, मोस्टली नाउन ही होगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो कमेंट्स की बात कर रहे हैं तो कमेंट हमारा सब्जेक्ट हो गया है, राइट। तो यहाँ पे अब जो भी वर्ब यूज होगी याद रखिएगा कमेंट्स के लिए यूज होगी, because हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहता है जो भी हमारा सब्जेक्ट होगा उसके लिए हम एक वर्ब यूज करेंगे और उसके अकॉर्डिंग वर्ब यूज करेंगे। अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है, ठीक है, तो वर्ब वर्ब भी हमारी सिंगुलर होगी। अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है then verb भी हमारी प्लूरल होगी, ठीक है। That is why मैं इस चीज को क्लियर कर रहा था आपको यहीं पे कि आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ कि हमारा मैनेजर सब्जेक्ट है और आप सोचो कि ये हैज तो हमारा बिल्कुल सही लगा है, अल्टीमेटली ये देखो कमेंट्स हमारा सब्जेक्ट है और कमेंट्स के लिए हमारी यहाँ पे जो वर्ब यूज हुई है ये हैज़। कमेंट्स हमारा सब्जेक्ट जो है वो प्लूरल है, ठीक है, और उसके लिए जो वर्ब यूज करी गई है वो सिंगुलर है। तो कैसे फिर ऐसे काम चलेगा? तो यहाँ पे हैज़ की जगह पे हैव आएगा, ठीक है। The manager's comments on the preparation of the test matches for this tour have been generally praised, right? तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हो, समझ सकते हो कि जहाँ पे जो वर्ब होगी वो हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी। If your subject is plural then your verb will be plural, if your subject is singular verb will also singular, right. So हमारे कौन से पार्ट में एरर है याद रखिएगा, ये ए पार्ट इसके लिए, बी पार्ट के लिए ये है, सी पार्ट इसके लिए है, ये है डी पार्ट में। ये देखिए वैसे तो नीचे लिख ही रखा है बट कई बार आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ठीक है, वो सेंटेंस ही दे देगा सीधा, ये सीधे ऑप्शंस दे देगा। तो जो भी ऐसे भी आपको लगे, ठीक है, प्रैक्टिस अच्छे से करा करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Tornadoes ripped through the south central U S, killing at least hundred people and wiped out entire neighborhoods. कुछ बच्चों को ये डिफिकल्ट लग सकता है थोड़ा सा। Tornadoes ripped through the south central U S, killing at least hundred people and wiped out entire neighborhoods. Now tell me, क्या इसमें एरर हो सकता है? देखो tornadoes ripped through the south central, rip through का मतलब होता है जैसे आप किसी से वो बिल्कुल नुकसान करते हुए वहां से गो थ्रू करा जाता, निकल जाता है, क्रॉस कर जाता है उसको, ठीक है। Killing at least hundred people and wiped out, बिल्कुल तहस नहस कर दिया, ठीक है, एंटायर नेबरहुड्स को। तो याद रखिए नेबरहुड्स नहीं होता, नेबरहुड होता है, ठीक है। जैसे सीनरीज नहीं होता, सीनरी होता है, ठीक है। जैसे आ, आपके लगेज लगेज होता है, लगेजेस नहीं होता, ठीक है। सेम आपका बैगेज होता है, बैगेजेस नहीं होता। सिमिलरली आपका पुलिस होता है और पुलिस जो है लगता है सिंगुलर बट होता है प्लूरल, इसके साथ में आपकी वर्ब is नहीं आर आती है, ठीक है, या फिर हैव आएगी, मतलब प्लूरल वर्ब आएगी। तो कुछ हमारे नाउन्स ऐसे होते हैं जो लगते सिंगुलर है बट होते प्लूरल है। कुछ ऐसे होते हैं जो हमें लगता है कि उनका प्लूरल बन सकता है बट उनका एक्चुअल में कोई भी प्लूरल नहीं होता, वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे। जैसे मैथमेटिक्स है, लगता प्लूरल है, होता सिंगुलर है। इकोनॉमिक्स, राइट, जैसे जीन बोल देते हैं हम कि भैया जीन दिखाना, तो जीन जो है वो कोई वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, जीन्स होता है, ठीक है। जो भी चीज़ पेयर में होती है उसके साथ में उसको हमें एस लगाना पड़ता है और उसको प्लूरल फॉर्म में ही लिखना पड़ता है। जैसे ये मेरे स्पेक्सिस हैं, स्पेक्टेकल्स हैं, गोगल्स हैं, right, a pair of jeans बोल सकते हो आप, या फिर जीन्स, सिंगल जीन को बोलना है तो, ठीक है, या फिर आप टोंग्स, ठीक है, ट्राउजर्स, स्नीकर्स, ठीक है, स्लीपर्स। तो जो भी चीज़ें पेयर में एग्जिस्ट करती हैं उनको हमेशा आप प्लूरल फॉर्म में ही रिप्रेजेंट करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये भी आपको समझ आया होगा, ठीक है। So the error was in the part, यहाँ पे नेबरहुड्स नहीं होता, नेबरहुड होता है, ठीक है। चले क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, बोलता है five quintals of wooden coal are his annual annual requirement for the unit. Five quintals, ठीक है, यूनिट दे दी उसने साथ में, मतलब क्विंटल तो हमारा क्या है, क्विंटल के साथ में उसने दे दिया फाइव, ठीक है। तो अब यहाँ पे इज नहीं, आर नहीं इज आएगा, क्योंकि ये कलेक्टिव नाउन बन गया अब, ठीक है। जो फाइव क्विंटल है this is this is acting as a collective noun, और कलेक्टिव नाउन जब कलेक्शन की तरह काम करता है तो इसको हम सिंगुलर ट्रीट करते हैं, और इसके लिए जब हम न्यूट्रल जेंडर यूज करते हैं इट, ठीक है, राइट। चलिए next, so replace are by is. Five quintals जो है वो रेफर करता है एक डेफिनेट क्वांटिटी को, जिसको हम एक कलेक्टिव नाउन की तरह ट्रीट करते हैं, सो वर्ब will be singular, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, I haven't been to New York before and neither my sister. इसको आप रीड करिए, इसका आंसर बताएंगे। जिस बच्चे ने इसका आंसर सही फाइंड कर लिया तो मैं समझ जाऊंगा कि आपकी ऑब्जर्वेशन के साथ साथ में थोड़ी अंडरस्टैंडिंग भी है ग्रामेटिकल, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स बता डालेंगे आप, जिसमें कि आप अपना स्कोर मेंशन करेंगे आउट ऑफ टेन, ठीक है, कितना स्कोर आपने वहां पे अचीव करा। देखो I haven't been to New York, तो यहां पे अब इसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करना स्टार्ट करिए। पार्ट ए में मैंने देखा I haven't been, आई के साथ में हैव लगा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि जो हैवेंट है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। I haven't been to New York before and neither my sister, ठीक है, तो आई के साथ में हैवेंट बिल्कुल सही है यहाँ पे, ओके। अब यहाँ पे देखो नीदर my sister, अब सिस्टर जो है वो हमारा एक नाउन है, इसकी हमारी वर्ब किधर है, वेयर is the verb, नहीं है ना वर्ब यहाँ पे, तो that is why यहाँ पे हमारा ग्रामेटिकल एरर है। तो नीदर के साथ में हमारा हैज आएगा, नीदर के साथ में has, neither has my sister, ठीक है, ये रही इसकी वेरी अपना एक्सप्लेनेशन। Now question number six देखिए, there are only certain boy that are sincere and diligent and that can do well in examination, said the class teacher. There are only certain, कुछ बच्चे हैं ऐसे, सिर्फ कुछ लड़के ऐसे हैं जो कि सिंसियर भी हैं, डिलीजेंट। डिलीजेंट मैं आपको कई बार बता चुका हूं, डिलीजेंट का मतलब होता है हार्ड वर्किंग, ठीक है, हार्ड वर्किंग या फिर लेबोरियस, इंडस्ट्रियस इसको आप बोल सकते हो, दिख रहा है नीचे इंडस्ट्रियस, लेबोरियस, लेबोरियस। तो ये सारे के सारे इसके सिनोनिम्स हैं। अब देखो यहाँ पे there are certain, कुछ बच्चे हैं, कुछ लड़के हैं, तो यहाँ पे बॉय नहीं बॉयज आएगा ना, ठीक है, there are certain boys, ठीक है। तो आपको वो अंडरस्टैंडिंग रीडिंग के साथ में बिल्ड होगी, that is why reading भी स्टार्ट कर दो साथ साथ में, राइट। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, women athletes have performed far better than man athletes in this sports season. जो वुमेन एथलीट्स हैं उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म करा है, they performed far better than man athletes this sports season. अब यहाँ पे देखिए वुमेन एथलीट्स यूज हुआ है, प्लूरल, ऑब्वियसली एक एथलीट थोड़ी होगा, वुमेन एथलीट्स, राइट। तो सिमिलरली यहाँ पे देखो then man athlete लिख दिया, यहाँ पे मैन क्यों आएगा, यहाँ पे आना चाहिए मैन एथलीट्स, राइट। सो ये होगा हमारा राइट ऑप्शन। पार्ट थ्री में हमारा एरर था, उसका रेक्टिफिकेशन आपको मैंने बता दिया है। Now question number eight देखिए, Wordsworth's poetries is characterized by his subtle description of the beauty and liveliness of nature. जो वर्ड्सवर्थ की पोएट्री है वो बोलता है कि कैरेक्टराइज करी जाती है बाय his subtle description, छोटी सी डिस्क्रिप्शन के through of the beauty and liveliness of nature. अब याद रखिए, कुछ मैंने आपको बताया, ये भी वही उसी टाइप का एरर है। जो पोएट्री वर्ड होता है ना, ये पोएट्री, पोएट्री को कभी भी आप इसको प्लूरल में नहीं लिख सकते। You can't write it in plural form, this will always remain in singular form, that is poetry itself, ठीक है। तो हमारा ये वाला पार्ट में एरर है, यहां पे आएगा पोएट्री। उम्मीद करता हूं आपको समझ आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. The issues are very complex and the problem is that they are bound to be obscured by these hypocritical politician. Obscured का मतलब होता है not clear, या फिर जिनको आ, रोका जा रहा है सामने आने से, ऑब्स्क्योर्ड, जिन पे पर्दा डाला जा रहा है, जिनको आ, क्या बोलते हैं आप, रिवील नहीं किया जा रहा, ऑब्स्क्योर्ड, not can't, ठीक है, अनरिवील जिसको आप बोल सकते हो, ठीक है। So these issues are very complex, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं है। And the problem is that they are bound to be obscured, बिल्कुल बी के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, bound to be obscured by these hypocritical politician नहीं आएगा। अगेन यहां पे हमारा बिल्कुल छोटा सा एरर है, पॉलिटिशियंस, ठीक है। सो पार्ट थ्री में एरर है, पॉलिटिशियन की जगह पे हमारा आ जाएगा politician, politician sorry, right. Question number ten देखिए, he is neither in favour of arms race nor in favour of simple nuclear disarmament. ना तो बोलता है वो फेवर करता है आर्म्स रेस को, ना ही फेवर करता है सिंपल न्यूक्लियर आर्मामेंट को। इसमें क्या एरर हो सकता है? याद रखिए, पहली बात तो ये, जब भी आपको नीदर और ईदर दिख जाए, तो नीदर के साथ में हमेशा नोर आता है, ईदर के साथ में हमेशा और आता है, ठीक है। ये हमेशा पेयर में चलते हैं। तो यहाँ पे नीदर और नोर का पेयर बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और बाकी चीज़ें भी देखा जाए तो he is neither in the favour of arms race, arms मतलब हथियार, ठीक है, ये दूसरे वाला आर्म्स मत समझना, ये हथियार, ठीक है। Arms race nor in the favour of simple nuclear disarmament, ना ही सिंपल न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट के फेवर में है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए तो कोई भी एरर इस क्वेश्चन में नहीं है। This question is without और you can say error free, right. So आपको इस लेवल का कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए क्वेश्चन में कि कोई भी एरर नहीं है, you have to do enough practice, right. उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, सेशन पसंद आया होगा। ये आपके लास्ट क्वेश्चन का आंसर रहा। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।